हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel alpha monitor में बहुत बहुत स्वागत है। पेट की सफाई और कब्ज को जड़ से ख़त्म करने का घरेलू अचूक इलाज कौन सा है, आइए जानते हैं। कब्ज एक ऐसी समस्या है जिसके कारण मरीज का पेट ठीक से साफ नहीं होता और शौच के दौरान काफ़ी दिक्कतें होती है। इस कारण रोगी को कई बार शौच के लिए जाना पड़ता है। पेट साफ ना होने के कारण पूरा दिन आलस बना रहता है, किसी भी काम में मन नहीं लगता। कब्ज की परेशानी के कारण मल त्यागने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है, घंटों बैठे रहना पड़ता है। इतना ही नहीं, व्यक्ति को बहुत सोच समझ कर खाना पीना पड़ता है। क्या आपके साथ भी ऐसा हो रहा है? क्या आप भी कब्ज की समस्या से परेशान हैं? तो अब आपको परेशान होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। लंबे समय तक कब्ज की समस्या रहने से कई बीमारियां होने का खतरा रहता है। आइए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं पेट साफ ना होना या फिर कब्ज होने के कारण कौन-कौन से होते हैं। भोजन में रेशेदार आहार की कमी होना, मैदे से बने हुए एवं तले हुए मिर्च मसालेदार भोजन का सेवन करना, पानी कम पीना या तरल पदार्थों का सेवन कम करना, समय पर भोजन ना करना, रात में देर से भोजन करना, देर रात तक जागने की आदत, ज़्यादा मात्रा में चाय, कॉफ़ी, तंबाकू या सिगरेट आदि का सेवन करना, भोजन पचे बिना ही दोबारा भोजन करना, चिंता या तनाव मुक्त जीवन जीना, हार्मोन का असंतुलन या थायराइड की परेशानी होना या फिर लंबे समय तक दर्द निवारक दवाइयों का इस्तेमाल करना कब्ज होने के मुख्य कारणों में से एक है। आइए अब बात करते हैं कि लक्षण कौन-कौन से दिखाई देंगे। पेट में दर्द हो सकता है, भारीपन रह सकता है, पेट में गैस बन सकती है, सिर में दर्द रह सकता है, मल सख्त होगा, सूखा होगा, बदहजमी हो सकती है, बिना श्रम के ही आलस बना रहेगा, पिंडलियों में दर्द हो सकता है, मुंह से दुर्गंध आ सकती है। कब्ज के कारण मुंह में छाले होना सबसे आम बात है, त्वचा में मुहांसे या फुंसियाँ हो सकती है, ये कब्ज के लक्षण हैं। आइए बात करते हैं अब घरेलू उपाय के बारे में। सबसे पहला उपाय है लगभग आठ से दस मुनके रात को पानी में भिगो दें। सुबह इन्हें पानी से निकालकर दूध में उबालकर खाएं और दूध को भी पी लें। ऐसा करने से कब्ज की समस्या से छुटकारा मिलेगा। नंबर दो, रात को सोते समय एक गिलास गर्म दूध में एक से दो चम्मच एरंड का तेल मिलाकर पिएं। कब्ज दूर करने का यह घरेलू इलाज बहुत ही उपयोगी है। नंबर तीन, बेल का फल कब्ज की समस्या में बहुत फायदेमंद होता है। आधा कप बेल का गुद्दा और एक चम्मच गुड़ का सेवन शाम को भोजन से पहले कर लें। बेल का शरबत भी कब्ज में बहुत फायदा करता है। नंबर चार, जीरा और अजवाइन से कब्ज का इलाज। जीरे और अजवाइन को धीमी आंच पर भूनकर पीस लें। इनमें काला नमक डालकर तीनों को समान मात्रा में मिलाकर एक डब्बे में रख लें। रोज आधा चम्मच की मात्रा में गुनगुने पानी के साथ में पिएं।
यह कब्ज दूर करने का सबसे कारगर घरेलू इलाज है। नंबर पाँच, एक गिलास पानी में एक चम्मच मुलेठी का चूर्ण और एक चम्मच गुड़ मिलाकर इसका सेवन करें। ऐसा करने से कब्ज की समस्या ठीक करने में ये सहायक होता है। नंबर छः, रात को सोने से पहले एक चम्मच भुनी हुई सौंफ गर्म पानी के साथ में पिएं। सौंफ में पाए जाने वाले उड़नशील तेल पाचन क्रिया को दुरुस्त करेंगे और कब्ज की समस्या से आपको छुटकारा दिलाएंगे। इसके अलावा दोस्तों, कब्ज की समस्या में चना बहुत ही लाभदायक होता है। इसे भिगोकर या उबालकर खाना चाहिए। चने में जीरा या सौंठ को पीसकर डालें और इसका सेवन करें। इसके अलावा पके हुए केले को दूध के साथ में आप खा सकते हैं। कब्ज के लिए एक और दवा है त्रिफला चूर्ण। रात को सोने से पहले त्रिफला चूर्ण को गर्म पानी के साथ में लें। छः महीने तक ऐसा करने से पुराने से पुरानी कब्ज की समस्या ठीक हो जाएगी। त्रिफला चूर्ण बनाने के लिए आपको 10 ग्राम अजवाइन, 10 ग्राम त्रिफला, 10 ग्राम सेंधा नमक को कूटकर एक चूर्ण बना लेना है और रोज़ 3 से 5 ग्राम की मात्रा में चूर्ण को हल्के गर्म पानी के साथ में लेना है। यह पुरानी से पुरानी कब्ज को जड़ से ख़त्म करने का कारगर उपाय है। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे उपाय हैं, जैसे कि आप पानी खूब मात्रा में पीते रहें, आप अपने भोजन में पपीते को शामिल करें, सुबह उठकर नींबू के रस में काला नमक मिलाकर पी सकते हैं, रात को सोने से पहले त्रिफला चूर्ण को गर्म पानी के साथ में लेना ही है। इसके अलावा रोज़ दो चम्मच गुड़ गर्म दूध के साथ में ले सकते हैं। इसके अलावा आप अपने भोजन में फल, सब्जियां, रेशेदार आहार को शामिल करें। आप अंजीर, अंगूर, अनानास, नाशपाती आदि का ज़्यादा सेवन करें, ये कब्ज में बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। इसके अलावा गेहूं के आटे में पीसे हुए चने को मिलाकर खाएं। रोज़ाना कम से कम आठ से दस गिलास पानी पीना है, तरल पदार्थों का सेवन करना है, पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना है जैसे गाजर, पत्ता गोभी, ब्रोकली आदि का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको समय पर भोजन करना है तथा पहले किए हुए भोजन के पचने पर ही दूसरा भोजन करना है। रात में जागने की आदत को हमेशा के लिए छोड़ देना है। योगासन अगर आप चाहें तो वो भी कर सकते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपको कब्ज़ में परहेज़ किन चीज़ों से करना है वो भी जान लीजिए। कब्ज़ के रोगी को दूध तथा पनीर का ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। मैदे से बनी हुई चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ज़्यादा तेलीय व मिर्च मसालेदार भोजन से दूर रहना चाहिए। कब्ज़ रोग में मुख्य रूप से वात को शांत करने वाले आहार का सेवन करना चाहिए। शीतल गुण वाले आहार से बचना चाहिए। उष्ण गुण और अच्छे पके हुए भोजन का सेवन करना चाहिए। अब आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो ये पूछेंगे कि क्या कब्ज़ की समस्या एक बार ठीक हो जाने के बाद में क्या दोबारा हो जाती है? जी हाँ, हो सकती है। अगर आप अपने खान पान पर ध्यान नहीं देंगे तो आपको हो सकती है। कब्ज़ के कारण आपको कौन सी बीमारी हो सकती है? आपको बवासीर हो सकता है और भी पाचन संबंधी कई प्रकार की समस्याएं हो सकती है, इसीलिए लंबे समय तक कब्ज़ को ना रहने दें।
आपको कब डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए ये भी जान लीजिए। अगर आपकी कब्ज़ की समस्या बहुत लंबे समय से चल रही है और घरेलू उपाय करने के बाद भी ठीक नहीं हो रही है तो आप अपने चिकित्सक से संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि यह लंबे समय तक अगर बनी रही तो बवासीर का कारण बन सकती है। उम्मीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को Subscribe ज़रूर कर लें ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें।